नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो दोस्तों आप सभी? मैं रविंद्र आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है, एसएससी के द्वारा ऑफिशियल कैलेंडर आउट कर दिया गया है। 2022 और 23 में जितने भी एग्जाम्स होने हैं, रिजल्ट आने हैं, तो उन सभी का एक बेसिकली अगर मैं बात करूं दोस्तों तो टेंटेटिव शेड्यूल जो है जारी कर दिया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे भाई इसकी सबसे बड़ी भर्ती के बारे में, जो कि है SSC GD 2022, जिसमें दोस्तों आप सभी को पता है कांस्टेबल के पोस्ट निकाली जाती हैं सीएपीएफ यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज के अंदर, जिसमें भाई आईटीबीपी, सीआईएसएफ, बीएसएफ, उसके बाद एसएसबी, ये बहुत सारी जो पैरामिलिट्री फोर्सेज होती हैं, इनमें कांस्टेबल की पोस्ट दोस्तों SSC GD की तहत ही जो है भरी जाती हैं। और यहाँ पर पूरे भारत के महिला और पुरुष दोनों के पास जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है दोस्तों कि इसमें फॉर्म अप्लाई करके सिलेक्शन पा लें। और ये मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों रेलवे के बाद सबसे बड़ी भर्ती जो है होती है। सो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों तो इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा दोस्तों, छोटी से लेकर बड़ी, इसका exam pattern, सिलेक्शन प्रोसेस, सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये वीडियो देखने के बाद SSC GD से रिगार्डिंग आपको कोई भी अलग वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी। तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है वीडियो आपके लिए रहने वाली है। सो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, अब की बार जो पदों की संख्या रहेगी वो चौरासी हज़ार प्लस जो है पोस्ट अब की बार रहने वाली है। सबसे अच्छी बात दोस्तों, केवल दसवीं पास अगर आप हो तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, Male/Female दोनों ही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। पूरे भारत के लिए जो है ये पोस्ट रहती है दोस्तों। सरकारी नौकरी पाने का काफ़ी अच्छा जो है ये मौका आपके लिए रहने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं भाई दोस्तों। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इसमें महिला और पुरुष दोनों ही जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट होंगे भाई 10 दिसंबर से, 10 दिसंबर 2022 से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। एक महीने का टाइम आपको दिया जाता है दोस्तों इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। एग्जाम डेट की अगर मैं बात करूँ तो एग्जाम डेट भी बता दी है, टेंटेटिव आपका जो एग्जाम है वो मार्च और अप्रैल में हो जाएगा। दोस्तों कहीं आप ये सोच रहे हो कि अभी तो बहुत टाइम है, मेरे भाई बहुत टाइम नहीं है, क्योंकि दिसंबर जस्ट आने वाला है और एग्जाम बिल्कुल शेड्यूल्ड है, प्रॉपर टाइम पर आपका जो है एग्जाम लिया जाएगा। जैसा कि आपको पता है एसएससी टाइम पर एग्जाम लेती है दोस्तों, रिजल्ट भी टाइम पर आ जाता है, तो आपका एग्जाम भी जो है यहाँ पे टाइम पर लिया जाएगा। मार्च अप्रैल में आपका एग्जाम शेड्यूल है। फी की अगर हम बात करें दोस्तों तो फीस आपकी जो है सौ रुपये रहती है, केवल और केवल जनरल मेल और ओबीसी मेल कैंडिडेट को ही पे करनी पड़ती है। एससी एसटी या फिर फीमेल कैंडिडेट, एक्स सर्विसमैन, इनके लिए बिल्कुल फ्री जो है ये फॉर्म रहता है। क्वालिफिकेशन मैंने आपको बताई दोस्तों, केवल दसवीं पास इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दसवीं में चाहे आपके पैंतीस परसेंट मार्क्स हैं, चाहे आपके निन्यानवे प्रतिशत मार्क्स हैं, आप इसके लिए फॉर्म डाल सकते हो। एज की बात अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो आयु जो रहेगी अठारह से तेईस साल। अगर आप जनरल कैंडिडेट हो, अनरिजर्व कैंडिडेट हो तो आपके लिए दोस्तों आयु सीमा अठारह से तेईस साल। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो अठारह से छब्बीस साल, और अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हो तो आपकी एज दोस्तों यहाँ पे अठारह से अट्ठाईस साल रहेगी। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया कि कांस्टेबल की पोस्ट होती है सीएपीएफ यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज के अंदर, और जिसमें आपकी SSB, सशस्त्र सीमा बल, सीआईएसएफ यानी central industrial security force, CRPF, ITBP, NIA और आपकी बीएसएफ के अंदर जो है कांस्टेबल की पोस्ट रहती हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके सिलेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो सिलेक्शन प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा है। सबसे पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है, देन उसके बाद आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, फिर आपका एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा दोस्तों, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा और मेडिकल होगा, एंड देन आपकी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो पीएसटी है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसमें में जो हाइट है दोस्तों, अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट हो, ओबीसी, एससी, एसटी में एससी कैंडिडेट मेल हो तो आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर रहेगी भाई कम से कम। और अगर आप एसटी कैंडिडेट हो, शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हो, तो आपकी मिनिमम हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर रहेगी मेल कैंडिडेट की। अगर आप फीमेल हो दोस्तों और आप अनरिजर्व ओबीसी या एससी से बिलोंग करते हो तो आपकी मिल में हाइट जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगी। अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी जो मिनिमम हाइट है दोस्तों वो 150 सेंटीमीटर रहेगी फीमेल की कंडीशन में। दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बताना चाहता हूँ, अगर आप तैयारी कर रहे हो भी SSC GD की या फिर किसी भी डिफेंस एग्जाम की, तो आप सभी हमारी ऐप डिफेंस शिक्षा को डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। Free of cost mock test आपको मिलेंगे, बहुत सारे पीडीएफ ऐप के ऊपर अवेलेबल है, कोर्सेज और टेस्ट सीरीज भी आपको ऐप के ऊपर देखने को मिलेंगी दोस्तों, जिनसे आप अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन लेवल पर घर बैठे कर सकते हो। बहुत ही कम से कम प्राइस में यहाँ पर आपको कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे, तो एक बार जरूर डाउनलोड कीजिएगा। डेमो भी अवेलेबल है दोस्तों, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ऐप का भी Telegram का भी। सो आगे बात करें दोस्तों यहाँ पे भाई चेस्ट की, तो चेस्ट केवल और केवल मेल कैंडिडेट के केस में वैलिड रहेगी दोस्तों, जिसमें अगर आप जो है जनरल या फिर ओबीसी या एससी कैंडिडेट हो तो आपकी जो मिनिमम चेस्ट है वो 80 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर का आपके चेस्ट में एक्सपेंशन होना जो है, एक्सपेंशन जो है अनिवार्य है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ दोस्तों एससी की, तो छिहत्तर मिनिमम छिहत्तर सेंटीमीटर मिनिमम चेस्ट और 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन। देन उसके बाद दोस्तों पीएसटी अगर आप क्वालिफाई करते हो तो आपको जो है फिजिकल जो है एफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा मेल में, जिसमें 5 किलोमीटर की रनिंग होगी दोस्तों, 24 मिनट्स के अंदर आपको कंप्लीट करनी होगी। फीमेल में दोस्तों 1.6 किलोमीटर रन होगी, जो कि 8.30 मिनट यानी साढ़े आठ मिनट में आपको जो है लगानी होगी। केवल और केवल क्वालिफाइंग नेचर आपका पीएफटी रहेगा। दोस्तों पीएफटी से पहले आपका एग्जाम होता है, मैंने आपको बताया कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, जिसमें आपके चार सब्जेक्ट रहते हैं दोस्तों। पहला सब्जेक्ट आपका जनरल अवेयरनेस का रहेगा, जिसमें 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के पूछे जाएंगे। दूसरा सब्जेक्ट आपका रीजनिंग का रहेगा दोस्तों, जिसमें 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के। तीसरा जो सब्जेक्ट आपका होगा वो मैथमेटिक्स का होगा, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स से। और चौथे सब्जेक्ट में आपके पास चॉइस होती है, आप हिंदी लो या फिर इंग्लिश सब्जेक्ट चूज करो। तो अगर आप हिंदी लेते हो तो 25 क्वेश्चन हिंदी के, अगर आप इंग्लिश लेते हो तो 25 क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाएंगे। तो ओवरऑल दोस्तों 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जो कि 100 मार्क्स के होंगे। 90 मिनट में आपको जो है इन क्वेश्चंस को सोल्व करना होगा दोस्तों, और मैक्सिमम ट्राई करिएगा कि आप भाई ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सोल्व करें, क्योंकि आपका जो सिलेक्शन होगा वो टोटली मेरिट बेस्ड होगा। ठीक है, यहाँ पर अलग अलग जो डिपार्टमेंट है भाई उनमें अलग अलग कट ऑफ जाती है, अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग यहाँ पे कट ऑफ रहती है। तो दोस्तों ये जो है मैंने आपको SSC GD जो है 2022 के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बता दी है दोस्तों। इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, या फिर भाई आप जो है मेरे को Telegram पर मैसेज कर सकते हो, ठीक है। आप सभी अपने राय जरूर दीजिएगा और मैं तो ये रिकमेंड करूँगा अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो तो ज़रूर से फॉर्म डाल दीजिएगा दोस्तों, है ना, क्योंकि इतना ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं है। अगर कंपटीशन है भी तो नंबर ऑफ पोस्ट भी बहुत ज़्यादा है। आप अक्सर देखते होगे कहीं पर सौ पोस्ट निकलती हैं, कहीं पर दो सौ, कहीं पर पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, मतलब दस हज़ार से ज़्यादा तो कहीं पे निकलती ही नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों चौरासी हज़ार पोस्ट निकलेंगे भाई। अगर आप अभी से एक प्रॉपर शेड्यूल में तैयारी करोगे तो एग्जाम तक आपकी बहुत ही बेहतरीन तैयारी हो जाओगी और कंपटीशन में आप स्टैंड आउट करोगे दोस्तों, डेफिनेटली आप भाई सिलेक्शन ले पाओगे। अगर आप ये सोच रहे हो कि फॉर्म भरने के बाद मैं तैयारी शुरू करूंगा तो मेरे भाई आज के टाइम पे सरकारी नौकरी लेना ना बिल्कुल एक, एक ना मतलब पहाड़ पे चढ़ने के बराबर है। तो आप सभी भाई अभी से तैयारी करोगे तो डेफिनेटली आपको इसका एज मिलने वाला है। कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो, बाकी ऐप को जरूर से डाउनलोड कीजिएगा और Telegram पर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर रोजाना मॉक टेस्ट क्विजेज वगैरह मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। और रात को नौ बजे भाई, नौ बजे जनरल अवेयरनेस के अंदर आपकी साइंस भी यहाँ पे आती है, तो मैं रात को नौ बजे आपके लिए फ्री लाइव क्लास लेता हूँ जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन कंटेंट आपको इसमें करवाया जाता है। Thank you so much, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट सेशन में। Have a nice day. जय हिंद, जय।